Hello dear students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे nomenclature of alkane. तो Alkane हमारे पास फर्स्ट फैमिली है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की और ये हम पहले पढ़ चुके हैं। इसकी थोड़ी सी nomenclature हम पिछली लेक्चर्स में देख चुके हैं। अब हम इसकी कंप्लीट nomenclature पे आते हैं और आईयूपैक रूल्स और कॉमन सिस्टम के अंदर इसकी नेमिंग कैसे की जाती है ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। साथ में कुछ प्रैक्टिस भी करेंगे नेम्स की कि कैसे आप नेम लिख सकते हैं अगर कोई भी क्वेश्चन आपके सामने कभी आता है तो। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और यहाँ से सबसे पहले हम आईयूपैक रूल्स को डिस्कस करेंगे। पहले हम आईयूपैक सिस्टम को डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम जो है वो कॉमन नेमिंग को डिस्कस करेंगे। तो दो तरह की नेमिंग हमारे पास होती है। एक होती है कॉमन नेमिंग जो कि जिसे ट्राइबल नेमिंग कहते हैं, और वो नेमिंग जो है वो इतनी ज़्यादा फेमस नहीं है, जबकि आईयूपैक सिस्टम ये हमें एक सिस्टमेटिक वे देता है, एक पूरे रूल्स देता है, जिसकी वजह से हम कंप्लीट नेमिंग जो है कर पाते हैं। लेकिन कॉमन सिस्टम के अंदर आपको ज़्यादा रूल्स नहीं मिलेंगे और कॉमन सिस्टम के अंदर आप जो है कंप्लीट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की नेमिंग नहीं कर सकते। सिर्फ कुछ ही ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जिनकी आप नेमिंग जो है कॉमन सिस्टम में करते हैं। बाकी जो है आईयूपैक सिस्टम के अंदर आप कंप्लीट नेमिंग कर सकते हैं और कोई भी कंपाउंड जो कि अभी तक एग्जिस्ट भी नहीं करता, अभी तक डिस्कवर भी नहीं हुआ है या फिर अभी तक सिंथेसिस नहीं हुई है उसकी, तो भी आप उसका आईयूपैक के अंदर नेम जो है लिख सकते हैं। तो ये रूल्स हमारे पास हैं, इनको स्टडी करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि कैसे इनके नेमिंग आपने करनी है। तो यहाँ से पढ़ते हैं, for members of alkane family the suffix ane is written in their name. अब देखें सफिक्स क्या होता है जो कि लास्ट के अंदर आता है। तो जब हम Alkane फैमिली की बात करते हैं तो लास्ट के अंदर हम एक सफिक्स यूज़ करते हैं एन का। अगर हमारे पास मेथ है, मतलब एक कार्बन वाला कंपाउंड है, मेथ कहते हैं, और मेथ के साथ हम एन लगाएंगे तो मीथेन हो जाएगा। उसके बाद इथेन हो जाएगा एन लगाने से। तो इस तरह से in the written their names with the word meth. और मेथ जो है ये वर्ड रूट है, जैसे कि meth, eth, prop, but, pent, ये जो है नंबर ऑफ कार्बन को शो करने के लिए यूज़ होता है। तो आप कैसे लगाएंगे, मेथ की जगह एन लगाएंगे, मेथ के साइड में लास्ट में, तो क्या हो जाएगा, मीथेन हो जाएगा। उसके बाद इथेन हो जाएगा, प्रोपेन, ब्यूटेन, पेंटेन, इस तरह से ये नाम आ जाएंगे, indicating the number of carbon atom. और ये मेथ, एथ, प्रोप, ब्यूट जो हैं ये क्या करते हैं, कार्बन एटम के नंबर को बताते हैं कि अगर एक कार्बन है तो हम मेथ कहेंगे, दो कार्बन है तो एथ, ती, तीन कार्बन है जो तो प्रोप, और चार कार्बन है तो ब्यूट। तो इस तरह से ये हम नाम जो है लिखते हैं, ये हम पहले सीख चुके हैं। अब रूल्स क्या हैं, सबसे पहला रूल है select the longest carbon carbon chain. अगर आपके पास कोई भी कंपाउंड आता है तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले उस कंपाउंड में देखेंगे तो कितने कार्बन्स मौजूद हैं और उस कार्बन के अंदर लॉन्गेस्ट चेन क्या बन रही है। जैसे कि हमारे पास यहाँ पर हम जो है एक कंपाउंड लिख देते हैं, जैसे कि हमारे पास ये एक कंपाउंड है, ठीक है। तो आपके पास ये एक कंपाउंड है और इसके अंदर आपने इसकी नेमिंग करनी है। तो सबसे पहले आपने ये देखना है कि इसकी लॉन्गेस्ट जो है वो चेन क्या बन सकती है। तो अगर आप यहाँ से देखें तो ये हमारे पास एक लॉन्गेस्ट चेन बन रही है और ये अगर हम लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करेंगे तो ये जो है दो क्या हो जाएंगे, सब्सटीट्यूएंट हो जाएंगे। लेकिन अगर आप इसको लॉन्गेस्ट चेन कंसीडर करें तो हमारे पास ये दोनों सब्सटीट्यूएंट हो जाएंगे। लेकिन देखें इसके अंदर क्या आ रहे हैं, पांच कार्बन आ रहे हैं, तो हम लॉन्गेस्ट चेन वही सिलेक्ट करेंगे जिसके अंदर क्या होगा, लॉन्गेस्ट चेन हो, मतलब ज़्यादा कार्बन्स मौजूद हो। तो इसके अंदर पांच कार्बन है तो हम ये सिलेक्ट करेंगे। बाकी हम किसी और से भी सिलेक्ट, यहाँ से इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से भी इस तरह से ये सिलेक्ट कर सकते हैं ये चेन, क्योंकि इसके अंदर भी पांच कार्बन आ रहे हैं। तो कोई भी सिलेक्ट कर लें जिसके अंदर लार्ज लॉन्गेस्ट जो है ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन के नंबर्स आ जाएं। उसके बाद है start the number from the end where functional group or substituent is nearer. आपको उस जगह से स्टार्ट करना है, नंबरिंग जो है आपने करनी है और नंबर देना है हर कार्बन को, और उस जगह से आपने देना है जहाँ से आपको सब्सटीट्यूएंट जो है वो पास में आ रहा है। अगर आपने ये जो है ये एक चेन सेलेक्ट की है कार्बन की, तो अब आप अब आप नंबर देंगे कार्बन को, यहाँ से वन कार्बन, ये टू कार्बन है, ये थर्ड कार्बन है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ कार्बन है, इस तरह से आप नंबर देंगे। और ये कंसिडर करना है कि यहाँ पर ये सब्सटीट्यूएंट जो है इसको लोएस्ट नंबर मिले, कम से कम नंबर मिले। अगर आप नंबर तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं वन टू और ये थर्ड कार्बन है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है, इस तरह से भी आप नंबर कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ से आएंगे तो ये आपको जो सब्सटीट्यूएंट है ये थर्ड पोजीशन पे मिल रहा है, लेकिन यहाँ से आने पर ये सब्सटीट्यूएंट आपको सेकंड पोजीशन पे मिल रहा है। तो सब्सटीट्यूएंट को आपने जो है वो लोएस्ट पोजीशन देनी है, कम से कम नंबर आपने सब्सटीट्यूएंट को देना है। तो जहाँ से सब्सटीट्यूएंट पास में आए वहाँ से आपने क्या करना है, नेमिंग नंबरिंग करनी है। उसके बाद in case of same substituent at the terminal number from the anywhere but if not rule two. तो यहाँ पर क्या है, अगर हमारे पास दोनों तरफ से, अगर हम इस तरह इस साइड से भी नंबर कर रहे हैं और इस साइड से भी कर रहे हैं, दोनों तरफ से हमें क्या है सेम नंबर पे सब्सटीट्यूएंट मिल रहा है, तो आप कहीं से भी कर सकते हैं। सपोज़ हमारे पास ये क्या है, एक कंपाउंड है और इसके अंदर आप यहाँ से एक यहाँ पर एक सब्सटीट्यूएंट है और यहाँ पर भी एक सब्सटीट्यूएंट है। तो क्या है, आप अगर यहाँ से ऐसे नंबरिंग करेंगे तो भी आपको टू पे सब्सटीट्यूएंट मिलेगा और यहाँ से ऐसे नंबरिंग करेंगे तो भी आपको ये टू पे सब्सटीट्यूएंट मिलेगा। तो क्या होगा, यहाँ से आप किसी भी तरह से ये नंबर कर सकते हैं, किसी भी तरफ से आप नंबरिंग कर सकते हैं, नाम आपका सेम ही आएगा, वही नेम आएगा। लेकिन अगर आपके पास ये नहीं है, ऐसी कंडीशन नहीं है, तो आप नेमिंग ऐसे ही करेंगे जहाँ से सब्सटीट्यूएंट पास में हो। सपोज़ अगर यहाँ से इस तरह से ये कंपाउंड है तो आप नंबरिंग इस साइड से करेंगे, क्योंकि यहाँ से ये सब्सटीट्यूएंट सेकंड पोजीशन में मिलेगा, लेकिन यहाँ से आएंगे तो ये थर्ड पोजीशन पे सब्सटीट्यूएंट मिलेगा। तो ये रूल है कि अगर आपके पास टाई हो रहा है, दोनों साइड से सेम नंबर आ रहे हैं, तो आप कहीं से भी कर सकते हैं, वरना आपको ये रूल फॉलो करना है। उसके बाद नंबर यहाँ पर ये रूल है, different substituent from same position from either side number alphabetically coming first. तो अगर दोनों साइड पे क्या हो रहा है, डिफरेंट डिफरेंट सब्सटीट्यूएंट आपको मिल रहे हैं दोनों साइड पे, और ये क्या है सेम नंबर पे हैं अगर।
अगर आपके पास ये कंडीशन आ रही है कि यहाँ से अगर आप नंबर कर रहे हैं तो भी आपको ये सब्सटीट्यूएंट फोर नंबर पे मिल रहा है, लेकिन अगर आप यहाँ से नंबर कर रहे हैं तो भी आपको ये सब्सटीट्यूएंट क्या आ रहा है, फोर नंबर पे आ रहा है। तो दोनों तरफ से आपके पास जो सब्सटीट्यूएंट हैं वो सेम नंबर पे आ रहे हैं। तो आपने कहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करनी है? अगर यहाँ से करेंगे तो भी आपके पास फोर पे और फाइव पे सब्सटीट्यूएंट दो होंगे, और यहाँ से आएंगे तो भी आपको फोर पे सब्सटीट्यूएंट मिलेगा, फाइव पे सब्सटीट्यूएंट मिलेगा। तो कहाँ से नंबरिंग करें? तो ये क्वेश्चन जो है यहाँ पर इस केस में I I U P S C का जो रूल है वो है कि आप आपने जो है चूज़ करना है अल्फ़ाबेटिकली। ये क्या है हमारे पास, मिथाइल है। मिथाइल किससे आता है, एम से आता है। ये क्या है, इथाइल है। ये क्या है, सी टू एच फाइव, ये इथाइल ग्रुप है। तो इथाइल किससे आता है, ई से आता है। तो आई यू पी एस सी ने कहा कि आपने क्या करना है, जो अल्फ़ाबेटिकली पहले आ रहा है आपने वो चूज़ करना है, उसको प्रायोरिटी देनी है। तो ये जो है इथाइल पहले आ रहा है तो हम इसको चूज़ करेंगे और नंबरिंग हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। वन टू थ्री फोर, यहाँ पर ये फाइव होगा और ये सिक्स सेवन एट। तो इस तरह से ये क्या हो जाएगा, फोर इथाइल और ये हो जाएगा five methyl, four ethyl five methyl. तो इस तरह से आप, आप इसकी नेमिंग करेंगे। तो ये रूल हमारे पास हो गया। उसके बाद कह रहे कि different substituent from same position from either side. तो ये हमने अभी देखा कि डिफरेंट सब्सटीट्यूएंट थे सेम पोजीशन पे, अगर हम दोनों साइड से आ रहे थे तो सेम पोजीशन पे हमें दो डिफरेंट सब्सटीट्यूएंट मिल रहे थे, तो हमने अल्फ़ाबेटिकली चूज़ किया। उसके बाद कह रहे हैं use prefix di tri tetra for same substituent. अगर आपके पास सेम सब्सटीट्यूएंट हैं, जैसे कि यहाँ पर हमारे पास इस केस में थे, ये क्या है, एक कार्बन वाला मिथाइल है, ये भी इस एक कार्बन वाला मिथाइल है, तो दो मिथाइल हमारे पास मौजूद हैं। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों का नाम साथ में ही लिखेंगे, लेकिन एक हम यहाँ पर प्रीफिक्स यूज़ कर देंगे डाई। तो ये दोनों दो मिथाइल हैं तो हम कह कह देंगे ये क्या है, डाई मिथाइल है। तो यहाँ पर ये डाई मिथाइल हो जाएगा। अगर तीन मिथाइल होंगे तो हम कहेंगे ये टेट्रा मिथाइल है, और इनके जो पोजीशंस हैं वो भी हम शो कर देंगे। यहाँ पर ये थ्री और फोर है, सॉरी टू और थ्री है, इस इस साइड से आएंगे टू और थ्री है, तो हम कह देंगे ये क्या है, टू थ्री डाई मिथाइल है। तो इस तरह से सब्सटीट्यूएंट के हम नेम लिखेंगे। और यहाँ पर ये हमने डाई ट्राई टेट्रा ये हमने सफिक्स तब यूज़, प्रीफिक्स ये तब यूज़ करने हैं जब आपके पास ज़्यादा सब्सटीट्यूएंट हो और वो सेम काइंड के हो। Cyclo alkanes are named by using prefix cyclo. Cyclo alkane का नाम हम साइक्लो वर्ड यूज़ करके ही करते हैं। जैसे कि हमारे पास ब्यूटेन हो लेकिन वो साइकिल के अंदर हो, हमने साइक्लो कंपाउंड पहले पढ़े थे, तो अगर वो साइकिल के अंदर मौजूद हो ब्यूटेन तो उसे हम क्या क्या कहेंगे, साइक्लो ब्यूटेन कहेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर हमारे पास कुछ कंपाउंड्स हैं, इनको हम देख लेते हैं। इनकी नेमिंग हम जो है यहाँ पर करेंगे और आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी इससे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो नंबर वन पे आते हैं। यहाँ पर आप देखें कि हमारे पास इसके अंदर ये कंपाउंड है, इसकी लॉन्गेस्ट चेन क्या हो सकती है, सबसे बड़ी चेन इसमें क्या होगी। तो सबसे बड़ी चेन लाजिम है कि ये हमारे पास जो है वो इसके अंदर कितने कार्बन आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच कार्बन इसके अंदर आ रहे हैं, तो ये ही सबसे बड़ी चेन होगी। अगर आप यहाँ से देखें तो एक दो तीन चार पाँच, ये चेन जो है ये भी हमारे पास पाँच कार्बन वाली है, तो ये भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
या फिर आप दूसरी कौन सी चेन, यहाँ से ये तो हमारे पास फोर हो जाएगी, यहाँ से ये भी हमारे पास फोर कार्बन वाली चेन हो जाएगी। तो इस तरह से सिर्फ आप या तो ये चेन सेलेक्ट करें या तो ये ये वाली चेन जो है आप सेलेक्ट करें। तो दोनों चेन में कोई भी चेन सेलेक्ट करें आपका नेम जो है वो सेम आएगा। तो अब हमने ये जो चेन है यहाँ से इतनी सेलेक्ट कर ली। अब नंबरिंग करेंगे। नंबरिंग आप कहाँ से करेंगे? नंबरिंग अगर आप यहाँ से करेंगे तो आपको वन टू ये थ्री थ्री नंबर पे एक सब्सटीट्यूएंट मिल रहा है और फोर नंबर पे दूसरा सब्सटीट्यूएंट मिल रहा है। तो थ्री फोर हमारे पास दो सब्सटीट्यूएंट आ रहे हैं। लेकिन यहाँ से अगर आप नंबरिंग करेंगे तो आपके पास वन टू पे एक सब्सटीट्यूएंट आ रहा है और यहाँ पे थ्री पे, मतलब टू और थ्री ये जो है करीब सब्सटीट्यूएंट आ रहे हैं। तो यहाँ से हम नंबरिंग स्टार्ट करेंगे। नंबरिंग आप वहाँ से स्टार्ट करेंगे जहाँ से आपको सब्सटीट्यूट जो है वो क्या मिले, करीब मिले, ब्रांच जो है वो करीब हो। तो आप यहाँ से करेंगे वन टू थ्री फोर और ये फाइव, तो पाँच कार्बन हमारे पास ये चेन है। तो अब सबसे पहले सब्सटीट्यूएंट के नाम लिखने हैं। तो सब्सटीट्यूएंट हमारे टू पे सब्सटीट्यूएंट है, कौन सा है, मिथाइल है, और थ्री पे सब्सटीट्यूएंट है, ये भी कौन सा है, मिथाइल है। तो दो मिथाइल अगर हमारे पास सेम है तो हम इन्हें लिख देंगे डाई मिथाइल, और ये हमारे पास नाम के अंदर सबसे पहले क्या आएगा, डाई मिथाइल। लेकिन अगर हमारे पास ये इनकी नंबरिंग भी शो करनी है कौन सी पोजीशन पे है ये मिथाइल, तो एक है टू पे, एक है थ्री पे, तो हम यहाँ पर लिख देंगे टू कामा थ्री डाई मिथाइल। और कौन सा हमारे पास कंपाउंड है ये, ये हमारे पास लॉन्गेस्ट चेन के अंदर पाँच हैं, तो इसे हम कहेंगे पेंट पेंटेन। तो ये हमारे पास बन जाएगा टू थ्री डाई। उसके बाद नंबर टू पे आ जाओ यहाँ पर। तो यहाँ पर भी हमारे पास वैसा ही एक कंपाउंड है। इसके अंदर आप लॉन्गेस्ट चेन को सिलेक्ट करें तो आपके पास यही लॉन्गेस्ट चेन होगी जिसके अंदर एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन मौजूद हैं। अब इसके अंदर आप नंबरिंग कहाँ से करेंगे? अगर इस साइड से आप नंबरिंग स्टार्ट करेंगे तो आपको ये सब्सटीट्यूएंट दोनों जो है वो दूर पड़ेंगे। तो यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करते हैं और वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स ये आपने नंबरिंग कर दी। उसके बाद अब आप देखें हमारे पास दो जो है वो सब्सटीट्यूएंट हैं और दोनों सेम हैं। कौन से हैं? ये दोनों मिथाइल हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर डाई मिथाइल लिखेंगे और पहले उनके नंबर जो है शो करेंगे। तो हमारे पास एक जो है वो नंबर किस पे है, सॉरी बुक में अगर आप देखें तो ये आपके पास क्या है, सी टू एच फाइव है और ये सी टू एच फाइव ये इथाइल होता है। तो ये हमारे पास इथाइल है और ये हमारे पास मिथाइल है। तो दो सब यहाँ पर क्या है, सब्सटीट्यूएंट हैं। अब आप इनके नेम कैसे लिखेंगे? तो हमारे पास ये नेम जो है पहले इथाइल का हम लिखेंगे क्योंकि इथाइल का जो ई है वो पहले आता है मिथाइल के एम से। तो अल्फ़ाबेटिकली आपने जो लिखना है वो कैसे लिखना है, वो आपने ऐसे लिखना है कि पहले आपने जो जिसका ए बी सी टी मतलब अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर पहले आ रहा है तो वो आपने पहले लिखना है। तो इथाइल को हम पहले लिखेंगे लेकिन इसका नंबर वही रहेगा थ्री, तो हम लिखेंगे थ्री इथाइल। और उसके बाद हमारे पास मिथाइल है और मिथाइल किस नंबर पे, टू पे है, तो हम लिखेंगे डैश टू मिथाइल।
और हमारे पास चेन के अंदर कितने हैं, चेन के अंदर टोटल कार्बन कितने हैं, तो छः कार्बन है, तो हम लिखेंगे हेक्सेन, क्योंकि ये Alkane है तो Alkane का जो छः नंबर वाला होता है वो हेक्सेन होता है, तो हेक्सेन हमने लिख दिया। अब यहाँ पर ये हमारे पास इसकी नेमिंग हो गई। उसके बाद हम थ्री पे देखें तो हमारे पास क्या है, ये बड़ी सी चेन है, तो लॉन्गेस्ट चेन इसकी यही होगी क्योंकि बाहर से सिर्फ एक एक हमें सब्सटीट्यूएंट जो है दिख रहे हैं। तो one two three four five six, ये हमारे पास छः जो है क्या है सब्सटीट्यूएंट है, सॉरी छः जो है कार्बन है एक चेन के अंदर। तो अब इसके अंदर देखें तो तीन हमारे पास मिथाइल लगे हैं। अब इसका नेम हम कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले नंबरिंग करेंगे और नंबरिंग वहाँ से करेंगे जहाँ से हमें सब्सटीट्यूएंट करीब होगा। तो यहाँ से करेंगे तो हमारे पास टू पे एक सब्सटीट्यूएंट है और थ्री पे एक सब्सटीट्यूएंट है, जबकि यहाँ से करेंगे तो हमारे पास टू पे एक सब्सटीट्यूएंट है, लेकिन ये जो है ये इनके नंबर दूर पड़ रहे हैं। अब देखें यहाँ पर ये टू पे दोनों में सेम है, लेकिन ये जो है यहाँ से करीब पड़ा है। तो आप दूसरे वाले को देखेंगे कि दूसरा वाला किससे, क्योंकि पहले वाले पे दोनों पे टाई हो गया है, दोनों सेम है, लेकिन दूसरा वाला जो सब्सटीट्यूएंट है वो हमें यहाँ से करीब पड़ा है, तो नंबरिंग यहाँ से करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। तो अब यहाँ से देखें हमारे पास टू नंबर पे मिथाइल है, तो टू मिथाइल, और ये थ्री पे मिथाइल है और फाइव पे मिथाइल है, तो तीन मिथाइल हैं तो हम ट्राई मिथाइल लिखेंगे। और किस किस नंबर पे है, एक है टू पे और दूसरा हमारे पास किस पे है, दूसरा है थ्री पे और तीसरा हमारे पास फाइव पे है। तो टू थ्री फाइव और हमारे पास क्या होगा, ट्राई मिथाइल, तीन मिथाइल हैं तो tri methyl, two three five tri methyl, और ये छः कार्बन वाली चेन है तो इसको हेक्सेन बोलेंगे। तो ये हमारे पास इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा two three five tri methyl hexane. अब देखें हमारे पास बुक के अंदर जो है कुछ और साइक्लो वाले जो कंपाउंड्स हैं वो नहीं दिए हुए, तो लेकिन आपने इनको सीख लेना है क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और किसी भी क्वेश्चन के अंदर आ सकते हैं। तो अगर आप इसको देखें हमारे पास ये जो है ये कंपाउंड क्या है, इसके अंदर छः जो है वो कार्बन मौजूद हैं और छः कार्बन छः आपस में चेन के अंदर कनेक्टेड हैं, तो इसे हम हेक्सेन कहेंगे। ये छः वाले हैं तो हेक्सेन ही होगा, लेकिन जब भी साइकिल आ जाती है तो हमें पता है साइक्लो Alkane में हम एक प्रीफिक्स यूज़ करते हैं साइक्लो, तो हम यहाँ पर इसका नाम लिखेंगे साइक्लो हेक्सेन। तो यहाँ पर सॉरी साइक्लो आएगा, साइक्लो हेक्सेन, तो इस कंपाउंड का नाम है साइक्लोहेक्सेन। तो साइकिल के अंदर जब भी कोई कंपाउंड आ जाए तो आपने देखना है कितने कार्बन हैं, उसका वो Alkane वाला नेम लगा दें जैसे हेक्सेन, और साइक्लो उससे पहले आप लगा दें तो साइक्लोहेक्सेन इसका नाम हो जाएगा। और इसके अंदर आप, आप देखें तो आपके पास ये क्या है, ये तीन कार्बन वाली एक चेन है और ये तीन कार्बन वाली चेन, इसे हम क्या कहेंगे, साइक्लोप्रोपेन कहेंगे। लेकिन यहाँ पर हमारे पास एक मिथाइल जो ग्रुप है वो भी लगा हुआ है, तो अब इस मिथाइल को भी हम नाम दे देंगे। यहाँ से ये हमारे पास क्या हो जाएगा, नंबरिंग हम करेंगे, नंबरिंग वहाँ से करेंगे जहाँ पे ये मिथाइल लगा है, तो यहाँ से नंबरिंग होगी वन टू थ्री, या या फिर यहाँ से आ सकते हैं वन टू थ्री। तो अगर हमारे पास यहाँ पर वन पे मिथाइल है तो हम कहेंगे वन मिथाइल।
और ये क्या है, साइक्लो, साइक्लोप्रोपेन है। तो यहाँ पर ये साइक्लोप्रोपेन इसका नाम हो जाएगा। तो यहाँ पर इसका नाम है वन मिथाइल साइक्लोप्रोपेन। और ये आप देखें तो हमारे पास ये क्या है, ये एक चेन है जिसके अंदर इस चेन को चार कार्बन है तो इसे हम कहेंगे साइक्लोब्यूटेन, और एक मिथाइल है तो इसे हम यहाँ से नंबरिंग करेंगे, जहाँ से मिथाइल या फिर कोई भी सब्सटीट्यूएंट लगाए वहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करते हैं चेन के अंदर। तो हम यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट कर देंगे और ये नंबरिंग हो गई और इसका नाम हमारे पास क्या हो जाएगा, वन मिथाइल साइक्लोब्यूटेन। तो ये हमारे पास हो जाएगा वन मिथाइल साइक्लोब्यूटेन। तो ये हमारे पास इसका नाम है। तो ये होपफुली आपको ये जो है वो क्वेश्चन सारे समझ में आ चुके होंगे। उसके बाद हम देखेंगे कॉमन नेम को। अब कॉमन नेमिंग इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन हमारे बुक के अंदर है तो इसको थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेंगे। तो अब देखें कॉमन नेमिंग के अंदर हमारे पास क्या होता है, जो भी कार्बन एटम्स होंगे वो सारे हम जो है वो इंक्लूड कर देंगे नेम के अंदर। हम ये नहीं सोचेंगे कि इसके अंदर लॉन्गेस्ट चेन क्या होगी, बड़ी चेन कौन सी है और कौन से सब्सटीट्यूएंट हैं। इसके अंदर कोई सब्सटीट्यूएंट वगैरह नहीं होते। इसके अंदर डायरेक्ट जो है वो हम बड़ी चेन नहीं देखते, हम देखते हैं सारे कितने कार्बन इसके अंदर मौजूद हैं। इस तरह से इसकी नेमिंग करेंगे। All carbon atoms both straight and branch are included in names. Name के अंदर हम सारे जो है इंक्लूड कर देंगे। अगर हमारे पास यहाँ पर क्या है, देखें ये चार कार्बन इसके अंदर मौजूद है लेकिन एक ब्रांच के अंदर है, तो हम ये नहीं देखेंगे कि ब्रांच का नाम हम अलग से मिथाइल बोल दें और ये प्रोपेन बोल दें, ऐसे नहीं। हम ये पूरा जो है वो चार कार्बन काउंट करेंगे और टोटल चार हैं तो हम इसे ब्यूटेन कहेंगे। तो इस तरह से इसकी नेमिंग होगी। और इसके अंदर कुछ प्रीफिक्स यूज़ होते हैं। Some prefix are used for different combination. Different combination के लिए हमारे पास कुछ प्रीफिक्स यूज़ होते हैं कि कार्बन अगर हमारे पास स्ट्रेट चेन के अंदर सारे कार्बन मौजूद हैं तो हम उसे कहते हैं एन। तो सपोज़ अगर हमारे पास ये ब्यूटेन है और इस ये स्ट्रेट चेन के अंदर है तो इसे हम क्या कहेंगे, एन ब्यूटेन। ये क्या है, एन ब्यूटेन। इसके लिए हम क्या करते हैं, एक सफिक्स यूज़ कर देते हैं और सॉरी प्रीफिक्स यूज़ कर देते हैं। ये प्रीफिक्स क्या होगा, एन। दूसरा प्रीफिक्स है आइसो। आइसो हम तब यूज़ करते हैं जब हमारे पास C H three at second last carbon, अगर सेकेंड लास्ट कार्बन पे क्या हो, सी एच थ्री मौजूद हो तो उसे हम कहते हैं क्या, उसे हम आइसो कहते हैं। या फिर हम ये कह सकते हैं कि जो सेकंड लास्ट कार्बन है, जो पेनल्टीमेट कार्बन है, वो दो कार्बन से अटैच हो। अब देखें यहाँ से अगर हम जा रहे हैं तो ये हमारे पास सेकंड लास्ट है क्योंकि ये लास्ट वाले से पहले आ रहा है। अब इसके अंदर क्या होगा, यहाँ पर दोनों जो है दो कार्बन, इसके पास दो मिथाइल ग्रुप मौजूद हैं, मतलब दो कार्बन से ये अटैच है। तो ये कार्बन दो कार्बन से अटैच है तो इसीलिए इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम आइसो कहेंगे। तो आइसो तब यूज़ होता है जब लास्ट वाला, सॉरी सेकेंड लास्ट वाला जो कार्बन है वो क्या हो, वो दो कार्बन से अटैच हो, या फिर हम कह सकते हैं सेकेंड लास्ट वाले पे एक क्या हो, ग्रुप मौजूद हो, मिथाइल ग्रुप मौजूद हो, तो उसे हम आइसो कहते हैं। दूसरा है नियो। नियो हम तब यूज़ करते हैं, नियो वर्ड जो ये है ये हम तब यूज़ करते हैं जब हमारे पास दो मिथाइल ग्रुप हो, किस पे, सेकेंड लास्ट कार्बन पे। जैसे हमारे पास यहाँ पर ये वाला जो है इसके अंदर क्या है, ये सेकंड, सेकंड लास्ट कार्बन है, यहाँ से अगर आप जाएंगे तो ये क्या है, सेकंड लास्ट है, लास्ट वाले से पहले आ रहा है, इस पर दो कार्बन और अटैच है, मतलब टोटल इसके ऊपर तीन कार्बन है। तो अगर तीन कार्बन लास्ट वाले, सेकंड लास्ट वाले पे अटैच हो तो उसे हम कहते हैं ये नियो है। तो इसे हम क्या कहेंगे, ये नियो पेंटाइल कहेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः है तो ये नियो हेक्साइल होगा। तो इस तरह से ये हमारे पास कंपाउंड की नेमिंग होगी। अब इसके अंदर अगर आप देखें तो हमारे पास चार कार्बन है, तो ये क्या है, चार चार वाला जो है वो ब्यूटेन होगा, और ये स्ट्रेट चेन के अंदर है तो इसे हम कहेंगे एन ब्यूटेन। तो ये एन ब्यूटेन है। उसके बाद ये भी क्या है, चार कार्बन वाला है तो ये भी ब्यूटेन है, लेकिन ये कौन सा ब्यूटेन होगा, ये आइसो ब्यूटेन होगा, क्योंकि सेकंड लास्ट वाला किस पे है, सेकंड लास्ट वाले पे दो और कार्बन अटैच हैं, तो इसीलिए इसे हम कहेंगे आइसो ब्यूटेन। तो ये आइसो ब्यूटेन है। उसके बाद हमारे पास जो है वो कौन सा है, यहाँ पर देखें तो ये हमारे पास पाँच कार्बन है इसके अंदर, और पाँच कार्बन है तो इसे हम कहेंगे पेंटेन। लेकिन ये कौन सा पेंटेन होगा, ये हमारे पास होगा नियो पेंटेन। तो इसके अंदर देखें सेकंड लास्ट वाले पे अगर आप देखें, ये सेकंड लास्ट वाला ये है, तो इसके ऊपर तीन और कार्बन अटैच हैं, तो ये हमारे पास हो जाएगा नियो पेंटेन। और ये हमारे पास कौन सा हो जाएगा, नियो हेक्सेन, क्योंकि इसके अंदर टोटल छः कार्बन है, तो ये होगा, ये हमारे पास होगा नियो हेक्सेन। तो इस तरह से इसकी आप नेमिंग करेंगे, और ये हमारे पास जो है वो कॉमन सिस्टम के अंदर। अब ज़्यादा इसकी जो ब्रांचेस वगैरह आएंगी उसकी आप ज़्यादा नेमिंग नहीं कर सकते, सिर्फ इतने ही नेमिंग जो है बन सकती है कॉमन सिस्टम में से, और इसको आपने ज़्यादा ध्यान नहीं देना, आप सिर्फ जो है ये सिंपल जो क्वेश्चन हैं इनको आपने देख लेना है। अब हम आते हैं कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन करते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो है प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी इनकी। और हमने यहाँ पर चार प्रैक्टिस के क्वेश्चंस लिखे हैं। इन प्रैक्टिस क्वेश्चंस को आप जो है वो पहले वीडियो को पॉज करके खुद से सॉल्व करें ताकि आपकी कुछ प्रैक्टिस हो जाए, और उसके बाद हम इसको जो है वो सॉल्व करते हैं और आप चेक करें कि आपके जो है कितने सही हो रहे हैं इसमें। तो कल ये सॉल्व। अब हम देखते हैं इसके राइट आंसर्स क्या होंगे और आपके कितने सही हुए ये आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए यहाँ से देखते हैं। ये सबसे पहला है हमारे पास। अब इसके अंदर सबसे पहले हम लॉन्गेस्ट चेन को सिलेक्ट करेंगे। तो लॉन्गेस्ट चेन हमारे पास कौन सी हो सकती है, सबसे पहले इसको देखें तो एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन वाली है, लेकिन अगर हम यहाँ से जाएँ one two three four five, ये पाँच कार्बन की चेन बन रही है। One two three four five six, ये भी छः कार्बन वाली है। तो आप इन दोनों में से कोई भी चेन जो है ले सकते हैं, ये वाली भी ले सकते हैं, मतलब यहाँ से ये वाली भी चेन ले सकते हैं, या तो आप ये वाली भी ले सकते हैं। तो कोई भी चेन यहाँ से ले लें। तो हम स्ट्रेट चेन ले लेते हैं ताकि हमें सब्सटीट्यूएंट जो है वो आसानी हो। अब दो सब्सटीट्यूएंट इस पर आ रहे हैं, नंबरिंग कहाँ से करेंगे, यहाँ से अगर हम करेंगे तो हमें पहले थ्री पे जो है मिथाइल मिलेगा और फोर पे इथाइल मिलेगा। यहाँ से आएंगे तो थ्री पे इथाइल मिलेगा, फोर पे मिथाइल मिलेगा। तो अब दो हमारे पास सब्सटीट्यूएंट हैं, दोनों जो है वो डिफरेंट सब्सटीट्यूएंट हैं, तो इसीलिए हम यहाँ पर क्या अल्फ़ाबेटिकली डिसाइड करेंगे। तो अब अल्फ़ाबेटिकली यहाँ पर ये क्या है, इथाइल है, तो इथाइल मिथाइल से पहले आ रहा है अल्फ़ाबेट में, तो इसलिए इथाइल को हम ज़्यादा प्रायोरिटी देंगे। तो यहाँ से हम जो है नंबरिंग स्टार्ट करेंगे, one two three four five और ये सिक्स। तो अब थ्री पे हमारे पास मिथा इथाइल है और फोर पे मिथाइल है, तो हम क्या लिखेंगे, three ethyl four methyl और हमारे पास कितने हैं, हमारे पास हेक्सेन है तो हम लिख देंगे हेक्सेन। तो three ethyl four methyl hexane ये इसका, इस कंपाउंड का नाम है। तो उसके बाद ये दूसरा कंपाउंड है, इसके अंदर अगर आप देखें तो ये सिर्फ आपको ऐसे टेढ़ा करके लिखा हुआ है, लेकिन ये हमारे पास अगर स्ट्रेट के अंदर भी होता तो ये हमारे पास जो है वो ये ब्रांचेज होती, या फिर ये दो, इन दोनों में कोई भी एक जो है ब्रांचेज बन जाएंगी। तो अगर आप देखें लॉन्गेस्ट चेन, तो लॉन्गेस्ट चेन आपको यहाँ से इस तरफ भी जा सकते हैं, यहाँ से आप इस तरफ भी जा सकते हैं, तो कहीं से भी ले लें, ये हमारे पास लॉन्गेस्ट चेन हो सकती है या फिर यहाँ से ये लॉन्गेस्ट चेन हो सकती है। तो अब हमारे पास नंबरिंग हम कहाँ से करेंगे, ये हमारे पास लॉन्गेस्ट चेन हमने ले ली, ठीक है। तो अब ये दो सब्सटीट्यूएंट हैं, नंबरिंग कहाँ से करेंगे, अगर यहाँ से नंबरिंग करेंगे वन टू ये थ्री पे जो है हमें मिथाइल मिलेगा, यहाँ से नंबरिंग करेंगे तो ये वन और टू पे हमें मिथाइल मिलेगा। तो यहाँ से हमें टू पे मिल रहा है तो यहाँ से नंबरिंग करेंगे और यहाँ से नंबरिंग ले लेंगे one two three four five और ये सिक्स हेक्सेन है। और अब एक टू पे मिथाइल है, एक फोर पे है, तो हम लिख देंगे two four two comma four di methyl और hexane, two comma four di methyl hexane, ये इस कंपाउंड का जो है वो नाम है। तो उसके बाद ये इस क्वेश्चन को देखें तो हमारे पास क्या है, ये साइकिल वाला कंपाउंड है, तो इसके अंदर ये क्या है, पाँच कार्बन की साइकिल है, तो हम इसका जो नाम है वो साइक्लोपेंटेन होगा। और अब इसके अंदर दो सब्सटीट्यूएंट हैं, तो अगर दो सब्सटीट्यूएंट हैं, अब आप नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से करेंगे या फिर यहाँ से नंबरिंग आप स्टार्ट करेंगे। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है, ये हमारे पास इथाइल है, तो इथाइल अल्फ़ाबेट में पहले आता है, तो नंबरिंग हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। और अब किस तरफ जाएंगे, इस तरफ जाएंगे या इस तरफ जाएंगे, तो यहाँ से हमें करीब पड़ा है एक और दूसरे नंबर पे आ रहा है, जबकि यहाँ से एक दो तीन, सॉरी वन टू थ्री फोर, चौथे नंबर पे आ रहा है मिथाइल। तो हमें जहाँ से सब्सटीट्यूट करीब मिल रहा है वहाँ से जाना है, तो वन और ये टू होगा, ये थ्री होगा, फोर और ये फाइव। तो थ्री नंबर पे मिथाइल मिल रहा है और वन पे इथाइल है, तो हम लिखेंगे वन इथाइल, वन इथाइल और three methyl, one ethyl three methyl, और ये साइक्लोपेंटेन है तो इसका नाम होगा साइक्लोपेंटेन, तो ये इसका नाम हो गया। उसके बाद हमारे पास ये साइक्लोहेक्सेन है, मतलब ये छः कार्बन वाला क्या है, हेक्सेन है। अब इसको आप देखें तो इसके अंदर नेमिंग कैसे होगी, तो तीन सब्सटीट्यूएंट हैं और सबसे जो बड़ा सब्सटीट्यूएंट है वो इथाइल है। अब इस इथाइल ई से स्टार्ट होता है, इसीलिए नंबरिंग हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। और अब नंबरिंग किस तरफ से जाएगी, इस तरफ से जाएंगे या फिर इस तरफ से हम जाएंगे। तो यहाँ से देखें कि इथाइल के पास में दूसरे नंबर पे हमें मिथाइल मिला है, जबकि यहाँ से तीसरे नंबर पे, तो यहाँ से ये वाला रास्ता चूज़ करेंगे हम। यहाँ से ये वन कार्बन होगा, ये टू, ये थ्री, ये फोर, फाइव और ये सिक्स कार्बन। तो इस तरह से अगर हमारे पास क्या है, एक वन पे इथाइल है तो पहले इथाइल का नाम लिखेंगे वन इथाइल। उसके बाद हमारे पास है टू और फाइव पे दो मिथाइल हैं, तो two comma five di methyl Two comma five di methyl. उसके बाद ये क्या है, साइक्लोहेक्सेन है, तो इसका नाम होगा साइक्लोहेक्सेन। तो ये हमारे पास नाम आ गया one ethyl two comma five di methyl cyclohexane. तो इस तरह से ये इनके आंसर्स होंगे और आपने कितने सही किए हैं वो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये हमारी पहली वीडियो थी तो थोड़ा सा जो है लंबा हो गया, और आगे जो है आप इसमें ज़्यादा चीज़ें सीख चुके हैं तो आगे जो वीडियोज़ होंगी वो थोड़ी सी शॉर्ट होंगी क्योंकि हम उसमें शॉर्ट में समझाएंगे और हम जो है आगे सारे को जो भी टॉपिक्स हैं वो कवर करेंगे और सारी nomenclature हम जो है कंप्लीट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।